हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? Welcome my channel. उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे दलिया से डोसा। तो ये गेहूँ वाला दलिया है, मक्का वाला दलिया नहीं है। तो ये हमने दलिया लिया है एक कटोरी, और एक कटोरी से थोड़ा सा कम हमने रवा लिया है। और इसमें हम डालेंगे दही। तो दही डालिए आप या नींबू डालिए, आपको जैसा खट्टा लगता है उस हिसाब से डालिए। तो हम, हमने इसमें दही डाला है और इसमें थोड़ा नमक डाल के और पानी डाल के इसको भिगोने के लिए रख देंगे। दस से पंद्रह से बीस मिनट अच्छे से दलिया फूल जाए और उसके बाद फिर हम इसका आगे का प्रोसीजर करेंगे। तो इसको ऐसे मिला के रख देंगे, क्योंकि गेहूँ वाला दलिया है। दलिया दो तरह का आता है, एक मोटा वाला दलिया आता है जिससे उपमा बनता है, एक दलिया पतला आता है। गेहूँ गेहूँ के उसमें दो दलिए आते हैं और मक्का का भी दलिया आता है। तो ऐसे इस हिसाब से जैसा भी आपको पसंद आए उस हिसाब से दलिया लेना। तो ये मेरा हो गया। अभी हम इसको ढक के रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट, तब तक मेरा दलिया फूल जाएगा। और फिर इसको हम देखिए आगे क्या करेंगे। देखिए आप वीडियो पूरा देखिए तो आपको पता चलेगा। तो ये मेरा फूल गया है, देखिए बीस मिनट हो गई हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम इसको पीस लेंगे। तो ये मिक्सर का जार लिया है, तो इसमें अभी हम दली पहले दलिया पीसेंगे और उसके बाद हम इसमें रवा डालेंगे। तो अभी हम पहले दलिया पीस लेंगे इसको, एकदम जैसे चावल के आटे का बैटर रहता है उस हिसाब से। तो दलिया हमारा पिस गया है। अभी इसी में हम रवा डाल देंगे। और रवा ये हमारा बारीक वाला रवा है, तो इसको हमने भिगोया नहीं है इसको, क्योंकि बारीक था इसलिए नहीं भिगोया। और ये हमारा पिस के तैयार हो गया है। तो इसमें हमने डाल दिया है खाने वाला सोडा, क्योंकि ये थोड़ा सा फूल जाए, और पीस के थोड़ा देर रख दिया था। और अब इसमें हम खाने वाला सोडा डाल देंगे और नमक डाल दिया है, नमक पहले भी डाला था। तो तवा गरम हो चुका है। तो अभी हम इस पे बनाएंगे डोसे। डोसा बोलिए उत्तप्पा बोलिए, बहुत अच्छे फ्लिपी फ्लिपी बने हैं और खाने में बहुत अच्छा। दलिया तो वैसे भी खाना चाहिए, पौष्टिक चीज़ है। तो फाइबर भी है उसमें, कैल्शियम भी है, सब है दलिया में। के लिए लोग ज़्यादातर खाते नहीं हैं, खाने वाले लोग खाते हैं। तो ये देखिए इस तरह से। और इसमें हम हरा धनिया भी डालेंगे वो। और ये अभी हम मीडियम उसमें सेकेंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे गैस का। तो तब तक हमारा डोसा बन रहा है, फिर आपसे वही एक चीज़ बोलना है, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। शेयर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शेयर कोई करता भी नहीं है, बोलने की ज़रूरत भी नहीं है। खाली बस आप थोड़ा सा और सपोर्ट हमारा कर दीजिए कि अब हमारी नैया पार लगने वाली है, इस पार से उस पार। तो बस इतना सा और कर दीजिए। तो देखिए ये डोसा हमारा हो गया तैयार। इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसको पलटी कर देंगे। तो पलटी का ऐसा इसको दोबारा से ये साइज़ सेकना है तो सेकिए, नहीं तो ये क्योंकि ये देखिए छेद छेद हो गए हैं ना, तो अच्छे से सिक गया है। तो हम इस हिसाब से इसको पीछे से भी सेक लेंगे, क्योंकि कभी कभी बच्चे बोलते हैं ना कैसा रखा है, कच्चा बच्चा नहीं है, तो उस हिसाब से। तो बस हमारा तैयार हो गया है गेहूँ के दलिए का। और ये हमने बनाई है चने की सब्ज़ी, काले चने की, और अपना है इसका चटनी, हरे धनिया पुदीना की चटनी। तो वीडियो बस छोटा है, बहुत छोटा स्मॉलर है, तो बस सपोर्ट कर देना और मिलते हैं आपको नए वीडियो में।